एक बार फिर से आप सबी कार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपनी यूटूब चेनल नर्सिंग रिव्यूज एंक्यूज में दोस्तो आज एक और वेकेंसी के साथ हम आ गए हैं जो कि बिल्कुल लेटेश्ट होने वाली है दोस्तो इस लेटेश्ट वेकेंसी के बारे में ह कहां से निकाली गई है क्या ओल इंडिया की कंड़ेट एप्लाइगर सकते हैं नहीं क्या आपकी सेलेरी होगी कितनी पोस्ट होने वाली है दोस्तो सबी इंफोर्मेशन आपको एक ही वीडियो में मिलेगी दोस्तो हमारे साथ बने रहें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक को शेयर करना ना भूलें ऐसे वीडियो के अपडेट आपको मिलती रहे है चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन चरू प्रेस कर लें तो यहां पर सबसे पहले हम आपको इस वीडियो में बताएं जिए वेकेंसी कहां से निकाली गई है तो दोस्तो आज की जो वेकेंसी हो आपका यहां पर होने वाला है और इंडिया इंस्ट्वीट ओफ आयुरुएदा नियू देली से आपके लिए वेकेंसी है यहां पर रिलेज की गई है बी इसी आयल के द्वारा वेकेंसी यहां पर रहने वाली है पेशेंट केर मेनेजमेंट कम एडमिन एक्सेक्टिव की ए एसिस्टेंट कोर्स, मेडिकल ओफिसर, पंच कर्मा, अटेंडन्स और स्टाफ नर्स की यहां पर सोला पोस्ट होने वाली है जिसमें वेसी नर्सिंग और मेसी नर्सिंग इसके साथ ही जी एनम सभी अप्लाइ कर सकते हैं जी एनम वालों के लिए यहां पर हंडेड बेड़ होस्पिटिल का two year का experience यहां मांगा गया है compulsory जिनका two year का experience है जी एनम वाले वही apply कर सकते हैं लगबख सभी central government की vacancies में यह हैं rule fix कर दिया गया है two year experience का 35 यहाँ पर age limit दी गई है 37,500 पर मन्त आपका यहाँ पर fixed payment रहने वाला है इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है regular course in diploma in ayurveda nursing या pharmacy भी यहाँ पर apply कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर staff nurse की vacancy और pharmacy भी यहाँ पर apply कर सकते हैं और 3 years का यहाँ पर experience उनसे मंगा गया है जो की reputated hospital का हो, ayurveda hospital में हो, वहाँ पर उन्होंने काम किया हो ward attendant guest bonified sanitary inspector की यहाँ पर vacancy है medical record technician guest यहाँ पर farms यहाँ पर आपके लिए सभी की vacancies release की गई है लगबग selection यहाँ पर आपका prescribed norms and requirements for the jobs तो selection जो है आपका किसके base पर रहने वाला है norms and requirement jobs की जो है उसके अनुसार TADA, document verification के लिए आपको नहीं नहीं मिलने वाला है joining जो है यहाँ पर duly selection etc रहने वाला है application must be submitted online आपका application form जो है वो online submission होगा becil.com पर जाकर आपको apply करना होगा वहाँ पर आप apply कर सकते हैं आगे हम बता देंगे आपको कैसे apply करना होगा पुरा process candidate request to take print out of their application form after online submission retained with them for future reference यानि कि आपका यदि selection हो जाता है तो document verification के लिए आपका form भी check किया जाएगा तो आप print निकाल कर उसको जरूर रख ले इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं last date of submission जो आप कि रहने वाली है वो है 25 March 25 March तक आप online apply कर सकते हैं अब आगे हम बता देंगे इसमें आपको apply कैसे करना होगा becil.com या फिर becil.registration.in पर जाकर आपको website open कर लेनी है उसमें आप देख सकते हैं photo वगेरा आपका जो है form open हो जाएगा जिसमें आपको आपके certificate यानि कि 10-12 की mark sheet इसके बाद आपको जो है आपके GNM या फिर आपने जो BS Sinner Singh या अईरवेदा Sinner Singh जो भी किया हो वो सब आपको upload करने होंगे इसके बाद दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं select advertisement number first step है enter basic detail work experience and qualification फिर बाद में आपके documents upload करने होंगे application preview आएगा जिसमें आप modify कर सकते हैं देन आपको payment करना होगा और email your scan document to the email id mentioned in the last page of application form तो mail idea आपको डाल देनी होगी आगे हम बात करें fees की तो fees यहां पर आप देख सकते हैं category wise divide की गई है general के लिए 885 रुपे है HTSD के लिए यहां पर 3531 रुपे फीस है obviously के लिए 885 ex-serviceman के लिए 885 women के लिए 885 और EWS और physical handicraft के लिए यहां पर जो है 531 फीस दी गई है यहां पर किसी भी mode से आप apply कर सकते हैं फीस को इसके साथ ही दोस्तो जो भी सारी important information थी वो सारी हमने आपको इस वीडियो में share कर दिये तो वीडियो में बनेने के लिए आप सभी कदने बाद तेंगे दोस्तो दोस्तो हमारा in case YouTube से notification नहीं पराप्त होता है तो सभी वीडियो के update हम इस चैनल पर डालते हैं इसके साथ ही दोस्तो सभी notifications आपको यहां पर मिल जाएंगे यहां पर अभी latest जैसा कि आप देख सकते हैं जिपमर से notification आया है जो कि हमने डाल दिया है तो दोस्तो यहां पर latest notification हम डालते हैं साथ में कभी कभी क्यूज के कुशन भी डालते रहते हैं तो important update के लिए दोस्तो अभी चैनल को subscribe कर लें